हे दोस्तों स्वागित आप सबका मैं हूँ राल एक डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट, मोटिवेशन स्पीकर, फाउंडर ओफ वाक्स, मिड़ास्यलिशन डॉट कॉम आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ फेस्बुक बिजनस पेज के बारे में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप एक एडवांस और एक कम्पीट फेस्बुक बिजनस पेज कैसे बना सकते हैं आप उस पे अपना business page कैसे promote कर सकते हैं आप अपने facebook page की कैसे settings कर सकते हैं और एक complete advance facebook page परना के आप उस पे कैसे अपने business की posting करके आप अपना business grow कर सकते हैं तो दोस्तो आज के इस video में मैं आपको completely एक facebook page बनाना सिकाऊंगा तो दोस्तो इस वीडियो का अंतर जरूर देखेगा इस वीडियो को देखने के बाद आप आसानी से अपना Facebook Business पेज बना सकते हैं और उस पे अपने Business की पोस्टिंग करके आप अपना Business ग्रो कर सकते हैं, Business से स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तो आप बनाते हैं हम एक Advanced और एक Professional Facebook Business पेज जिससे आप अपना Business परमोट कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको एक Facebook Business पेज बनाना है तो उससे पहले आपको कुछ requirements है जो आपको complete करनी पड़ेगी सबसे पहला जो requirement है वो है एक Facebook ID, आपके पास एक Facebook ID होनी चाहिए जिससे आप अपना Business पेज बना सकते हैं आपके पास, अगर आपके पास ऑल्रीडी एक Facebook ID है तो आप उस पे भी अपना Business पेज बना सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो आप एक new ID क्रेट करके भी वहाँ पर आप अपना business page बना सकते हैं Second requirements है वो है आपके Facebook business page का name आपके पास एक name होना चाहिए जिससे आप अपना Facebook business page बनाएंगे उसमें आप अपना store का name या फिर आपका कोई website का name है या फिर आपका कोई business है तो उसका name भी आप यहां पर use कर सकते हैं Third है आपका एक email ID होना चाहिए आपके पास एक email address या contact number भी होना चाहिए जो आप यूज कर सकते हैं आपने Facebook business page में जिसके बाद आपके जो clients है वो आपको contact कर सकते हैं Fourth number का वो है आपकी पास एक address होना चाहिए एक professional address अगर आपके कोई भी customers है अगर वो आपके पास offline आना चाहिए तो आपको contact करना चाहिए तो आपके पास एक professional address भी होना चाहिए जिससे आप अपना business और भी अच्ही तरिके के से प्रमोट कर सकते हैं आप आफ लाइन भी अपने कस्टमर्स को अपने बिजनस के यहां पर पहुचा सकते हैं फाइब नंबर का जो रिक्वाइर्मेंट है वह आपके पास एक लैंडिंग पेज या आपके पास वैब साइट होनी चाहिए जिसका यूज आप अपने फेस् इमेल अड्रेस या आपके पास एक फेस्बुक आईडी और कांटेक्ट नंबर और आपके पास एक स्टोर नेम है तो उससे भी आप अपना फेस्बुक बिजनस पेज बनाके आसानी से आप अपना बिजनस प्रमोशन यहां पर कर सकते हैं तो दोस्ते चलिए आप बनाते है हम एक फेस्बुक बिजनस पेज तो सबसे पहले आपको एक फेस्बुक बिजनस पेज बनाने के लिए आपको लॉग इन करना पड़ेगा अपना फेस्बुक आईडी तो आप सबसे पहले अपना फेस्बुक आईडी लॉग इन कर लीजिए उसके बाद आपको यहां पर क् क्लिक करने के बाद दोस्तों देखे आपको यहां पर पांच ऑप्शन दिख रहे हैं पांच ऑप्शन में से आपको यह जो फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना पेज पर क्लिक कर देना पेज पर क्लिक करने के बाद आप दोस्तों यहां पर आपके स आपके पास एक store name मैंने आपको बुला था आपके पास होना चाहिए तो आप वहां पर यह वाला आपका जो भी store name है आप वहां पर डाल देंगे तो मैं आप यहां पर xyzyy क्योंकि मैं कोई professional business page नहीं बना रहा हूं इसके बाद आपको यहां पर category select करना है आपका जो भी category है वो आप यहां पर select कर लीजिए जो भी आपका category है कुछ भी आपका उससे related आप यहां पर search कर लीजिए दिसे local अगर आपकी services है तो local services आप यहां पर डाल दीजिए उसके आपको यहा पे जो है address डाल पर जो भी आपका address है वो आप यहां पर डाल दीजिए उसके बाद आपको कंट्री के और चे कांट्री आप स क्वाल अब अगर आपके पास contact number है तो आप यहां पे डाल दीजे, अगर आपके पास नहीं है तो आप बाद में भी use कर सकते हैं, उसके बाद आपको यहां पे continue कर देना है, continue करने के बाद अब आपके सामने एक नया टाब open होगा, उस टाब के अंदर आपको cover photo और आपको profile photo लगाने का option म के वहां चीब करने के बाद आपके जो भी page बना रहे हैं, उसका आपके पास logo ना चा़ीए, अगर आपके पास logo ना चाहिए, अगर आपके पास cover photo और आपके पास source कर रखिए, तो आप यहां पर upload के option पे ले इा ऊप स्कुलिटली जो है आपका पेज बन के आ घाए गया страх प्लीटली से बBY चाहँ प्लीटली और प्लीटी पीजिए अगर यहांपे लोगो आपकी बास लेयी ब्लीट nut q आपको upload photo पे click करना है और upload photo पे click करके आप जो भी आपके पास कोई logo पड़ा है तो वो logo आप यहाँ पे upload कर दीजेए ठीक है दोस्तों उसके बाद logo को upload करने के बाद आपको जो है यहाँ पे cover photo भी upload करना है तो जो भी आपका cover photo है वो आपने बना रख़ा है उसमें आपको business related information आपको देनी पड़ेगी, लोगो अपलोड होने के बाद अगर आपके पास cover photo है, तो आप cover photo भी यहाँ पे upload कर दीचे, यहाँ पे आपको ख्लिक करना cover photo पे, और upload photo या video भी आप जो है यहाँ पे upload कर सकते हैं आपके पास कोई भी photo पढ़ी है cover photo तो आप यहाँ पे upload कर सकते हैं इस तरह से देखिए आपका cover photo यहाँ पे upload हो जाएगा दुस्तों cover photo में एक चीज़ का ध्यान रखना आपको इसमें अपने business related information देनी है जो भी आपका business है उससे related आपको complete information आपको cover photo में देनी है और उसके बाद आपको यहाँ पे upload करके यहाँ पे save change पे option पे click कर देना save change पे आप जैसे click करेंगे आपका cover photo भी यहाँ पे upload हो जाएगा और इस तरह से आपका logo भी upload हो गया और आपका cover photo पे upload हो गया उसके बाद दोस्तों अगला जो काम आपको करना है वो करना आपको create a username का option यहाँ पे दिख रहा है इस पे आपको click करना है और आपको आपके page का जो भी name है वो आपको यहाँ पे अपना username लेना है तो आपको यहां पर click करना है और आपका जो page का name है वो आपको copy कर लेना है और यहां पर paste कर देना पेस्ट करने के बाद आपको अगर username मिल रहा है तो ठीक है अदर्वाज यहां पर आप कुछ और गाड़ करके अपने business related वो आप यहां पर username ले सकते हैं और create username पर आपको click कर देना create username पर आप जैसे click करेंगे आपका username बन जाएगा यहां पर देखे दोस्तों you are already यानि कि हमारा username यहां पर हमें मिल गया है तो अब next time हम जब भी page यहां पर open करेंगे वो हमारी username से ही हम यहां पर open करेंगे जैनि कि यह आपकी website की तरह ही आपको जो है Facebook अपना username आपको provide करवाता है जैसे Facebook YouTube सब अपना username provide करते हैं वैसे ही Facebook भी आपको अपके page का username provide करता है युजरनेम complete लेने के बाद दोस्तो अगला काम जो हमें करना वो करना इसका about a space हमें ready अपर बात अपर % करने के लिए आप यहां पर खर में NICK अपर unc अगर दिख रहा है लोकल सब्सेश नेम दिख रहा है आपके फेस्बुक पेज का जो भी नेम है उसके बाद यूजर नेम आप देख सकते हैं यूजर नेम भी आपको मिल गया है उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको कुछ नहीं करना आड़ बिजनेस डिटिल में आपको अगर आपको और कुछ टाइप करनी है बिजनेस में तो वह आप यहां पर आड़ करने के बाद दोस्तों अब आपको जो आगे जो चलना है वह यहां पर आपको दिख रहा है आपको मैंने बोलो था कि आपके पास एक प्रोफेशनल इमेल ड्रस भी होना चाहिए तो आपके पास जो भी प्रोफेशनल इमेल ड्रस है आपका वह आप यहां पर डालती है उसके बाद मैंने आपको बोला था कि आपके पास एक लैंडिंग पेज भी होना चीए या फिर आपके पास एक वाप साइट होनी चीए तो जो भी आपको यहां से एंटर वैब साइट पर क्लिक है वह वहाँ से बाई कर सकें तो अगर आपके पास एक वैसाट है यह फिर लैंडिंग पेज है तो वह यहां पर यहां पर टीक करके आपको फिराने हैं से पर सेबसेट पर क्लिक करना जैसे करेंगे आपकी वैसाइट यहां परerd हो जाएंगी अब आण आस से इंद्डूर अधिट अधर अकाउंट यहां पर ऑप्शन दिख रहा है तो उसके अंदर आपको इंस्टाग्राम या लिंक दिन जैसे और अप्शन या फिर आपके पास और अकाउंट से तो वह भी आप यहां पर आड़ कर सकते हैं उसके बाद आपको नीचे चलना है आड़िट अगर आपको इहां पर आपको इहां पर आड़ करना है अगर आपको इहां पर आड़ करना है अगर आपके पास नहीं है तो आप यह बाद में भी कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो आप यह बाद में भी कर सकते हैं दोस्तों अबाउट अगला काम हैं भी करना है वो आपको यहां पर 5 options दिख रहे हैं, 5 options में जो भी आपके business के लिए useful है, वो आपको button यहां पर लगाना है, अगर आपका bookings related कोई business है, तो आप यहां पर book now पर click करके, booking वाला जो है, आप यहां पर button लगा सकते हैं, अगर आपका bookings related कोई business नहीं है, और आपका ऐसा business है, local services वाला contact करें, अगर आपका कोई ऐसा business है, तो आप यहां पर contact, send message या call नाव वाला, कुछ भी आप यहां पर button लगा सकते हैं, और उस पर आपका traffic आप redirect कर सकते हैं, उसके बाद दोस्तों, अगर आपका और कोई business है, जिसमें आपके वीडियो से related आपका कोई business है, या फिर और भी क shop now का button लगा सकते हैं, see office वाला button लगा सकते हैं, अगर आपका कोई mobile application या कोई आपका game है, तो उस से related आप यहां पर यह बटन लगा सकते हैं, तो आप अपने according अलग अलग बटन यहां पर देख सकते हैं, जो भी आपका business related button है, वो आप यहां पर लगा दीजे, तो मैं आप आपके एक normal button लगा देता हूं, बाकि एक कुछ नहीं करता हूं, ठीके दोस्तों, इस तरह से आपको बटन लगाना है, और मैंने लगाया है, send message का button, तो दखिए दोस्ते, यहां पर send message का button लग गया है, और इस पर से अगर कोई क्लिक करेगा, कोई भी customer अगर यहां पर क्लिक अगर काम क्म्-टाया है, अद्वान्स आपने काम कंप्लीट कर ले अब जो अगला काम हमें करना है वह करना है हमें अपनी पेज की जो हैzet। सैटicky क्मप्लीट करनी ए, तो आप यह काम कंप्लीट होने के बाद आपको यहां पर दिख रहा है, आपको यहां पर स्टिं का आपको दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि जनल साइटिंग में आपको कुछ भी नहीं छेड़ना है क्योंकि आल्रेडी जो सेटिंग से कंप्लीटली वो फेस्बुक के दोरा कंप्लीट करी हुई होती है उसके बाद दोस्तों सेकंड आपको जो सेटिंग दिख रही है वो है आपको मैसेज रिलेटेड अगर आपको मैसेज रिलेटेड यहां पर कुछ करना है तो आप अपना सेटिंग से यहां पर डाल सकते हैं अ आपका जो भी business है उससे related आपको यहाँ पर सबसे पहले description लिखना है उसके बाद आपका जो category है उसमें आप और भी categories यहाँ पर add कर सकते हैं सबसे पहले हमारा local services हमने add कर लिया उसके बाद अगर आपको यहाँ पर और भी category add करनी है तो देखिए इस तरह से आप और भी category add करके यहाँ पर save change पर click कर सकते हैं ताकि आपके business के और यहाँ पर different categories हो जाएंगे उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर phone number डालना है जो भी आपका phone number है जिससे आपको लोग contact कर सकें वो phone number आपको यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर save change पर click कर देना अगर आपके पास नही है तो my page does not have a website पर click करके आपको save change पर click करना है ताकि आपकी website यहाँ पर जरुवत नहीं पड़ेगी उसके बाद दोस्तों अगर आपके पास email address है तो email address डाल दीजिए अगर आपके पास नहीं है तो वही वाला option आपको select करके आपको save change पर करना लेकिन मैं आपको एक बात ब business भी यहाँ से जो है आप अच्छा खासा promote कर सकते हैं तो यह सारी चीजे कम से कम आपके पास होना ही चाहिए उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर located in दिख रहा है कि आपका business कहां located है वो आप complete information यहाँ पर लिख सकते हैं ताकि जो आपके offline clients है customers हैं वो आपके पास आसान जो है जो है complete आपको करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ देख़र आपको होश-चया उप्शन यानि की आपका business कितने Time से कितने टाइम र क्लिक कर्था देना है wurत प्राइवेसी पॉलसी अगर आपके बिजनस की कोई प्राइवेसी पॉलसी है जो आप हाइलाइट करना चाहते है अपने कस्टोमर्स के लिए वह भी आप यहाँ पर डाल खे आप जो है सेवचेंज पर क्लिक करने के बाद आपका जो है कंप्लीट यहां पर पेज बन जाएग इंस्टाग्राम की सेट्टिंग में अगर आपके पास एक इंस्टाग्राम अकाउंट है तो उसको आप यहां से सीधा लिंक कर सकते हैं जो भी आप उसके बाद अपने फेस्टू बिजनस पर पोस्ट करेंगे वो सीधा आपके जो है इंस्टाग्राम पेज पर भी इसकते हैं और सेटिंग्स जो है इतनी काम की नहीं है तो सीधा आपको जो है और जो सेटिंग्स है वो कंप्लीट मिलेगी फेस्टू की तरफ से देखिए इस तरह से यहां पर जो है हमने करनसी वाला उप्शन सेलग किया तो और यहां पर जो है इंडियन रुपीज करनसी जो है वो आ रही है तो जो सेटिंग्स है वो कंप्लीट आपको मिलेगी यहां पर और उसके बाद आपको जो है यहां पर और कोई सेटिंग्स नहीं करनी है तो दोस्तों इस तरह से जो हमारा कंप्लीट पेज बनके रेडी हो गया है अब हमारा जो अगला काम है यहां पर इ आप कैसे प्रमॉट करेंगे तो सबसे पहले अगर आपको पोश्टिंग करनी है तो आपको यहां पर नीचे स्क्रॉल डाउन करना कहीं करने के बाद आपको यहां पे देखेगे डिक्रेट का ओप्षण वगेरा भी आट कर सकते हैं और अगर आपको color वगरा डड नहीं करना है अगर आपको कोई photo upload करना है या कोई video आपको promote करना है तो वो भी आप यहाँ पे इस तरह से देखे photo फे upload पे click करके आप उप यहाँ पे photo भी upload कर सकते हैं जो भी आपके product है वो फोटो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, अपलोड यह फोटो पर आपको क्लिक करना है, और अपलोड यह फोटो पर क्लिक करने के बाद आपकी जो भी फोटो है, वो यहाँ पर क्लिक करके आपको आपको शेयर नाओ पर क्लिक कर देना है, तो इस तरह से आप अपने ब Posting कर सकता हैं इस पर्मोट करना चाहते हैं अपने Business page पर इस तरह से आप posting भी कर सकते हैं तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो कर सकें और दोस्टो चैनल भी जरूरिख रोप कर लिजेगा आपको अगर ऐसे वीडियो से लगातार देखने है डिजिटЫर मार्केटिंग कर देखना है और दीजिटल मार्केटिंग सीखना है बिजनेश ग्रोकर ना wurde सब्सक्रायब कर लिजेगा नीचे जा आपको और अपने business को grow करते रहें, दोस्तों अगर आप एक entrepreneur है, businessman है, और आप अपना business grow करना चाहते हैं, आप अपनी services promote करना चाहते हैं, business promote करना चाहते हैं, तो works million solution को अभी contact करिए, यहां से आप हमारी all tool digital marketing services ले सकते हैं, जिसमें आप SEO, SMM, PPC, email marketing, WhatsApp marketing, YouTube marketing जैसी all tool digital marketing services लेके, आप अ business grow करना चाहते हैं, तो works million solution को अभी contact करिए, और यहां से आप हमारी digital marketing services use करके, आप हमारी business grow कर सकते हैं, services sell कर सकते हैं, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ, आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आपने channel भी जरूद सब्सक्राइब कर लिया होगा, दोस्तों म जलता है, एक नए वीडियो में एक नए information की साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जैहिन!